Hello friends, welcome to my channel. आप सभी का shreya design में बहुत swagat है। गाइस, आज मैं लेके आई हूँ कान्हा जी की कुछ कैप, कुछ पगड़ी, जिन्हें मैं आपको बताऊंगी। बिना खर्च के आप ये सारी पोशाक के साथ की अपनी पगड़ियाँ बना सकते हैं और कैप बना सकते हैं। हमने इसमें ज़्यादा कोई सामान ऐसा यूज़ नहीं किया है जो कि आपको खर्च करना पड़े। ये सुई धागे से या फिर सिलाई से बनी हुई है सारी पगड़ियाँ। तो मैं आपको एक एक करके ये दिखाती हूँ। एक हमारे पास ये पगड़ी है, इसको हमने सुई धागे से बनाया है। इस तरीके से आप कान्हा जी के लिए पगड़ी बना सकते हैं। ये हमने पीछे सुई धागे से अटैच की है और ये कल की काफ़ी सुंदर लग रही है। ये देखिए, ये पूरी हाथ की बनी हुई है। इस तरीके की पगड़ी आप कान्हा जी के लिए बना सकते हैं अगर आप बिगनर हैं, आपको नहीं आता है, और काफ़ी सुंदर लगती है। नेक्स्ट गाइस, हमने ये कैप बनाई है, इसमें इलास्टिक लगाई है, ये स्ट्रेचेबल है और इसका लुक काफ़ी अच्छा आता है। तो इस तरीके की आप कैप कान्हा जी के लिए बना सकते हैं। नेक्स्ट गाइस हमारे पास है ये, इस तरीके से हमने पहले प्लेन कैप बनाई है कान्हा जी की, उसके बाद एक पट्टी रेडी की है। पट्टी को आप जब कान्हा जी के सर पे बांधोगे तो उनके अकॉर्डिंग बांध सकते हो। अगर वो टाइट है तो आप लूज़ कर सकते हो, लूज़ है तो आप टाइट कर सकते हो। इस तरीके से आप बना सकते हो, जैसे भी आपको कंफर्टेबल हो। तो ये देखिए, इस तरीके से हम बांध देंगे। अगर आपके कान्हा जी के टाइट आ रही है तो ढीली कर दें और ज़्यादा ही लूज़ है तो उसको टाइट कर दें। तो इस तरीके से आप कैप बना सकते हैं कान्हा जी के लिए। एक पगड़ी हमने ये रेडी की है, नेट के फैब्रिक से ही हमने इसको बनाया है और यहाँ पर फूल लगा दिया है और दो स्टोन लगा दिए हैं। इस तरीके की सिंपल सोवर पगड़ी आप हैवी ड्रेसेस के साथ भी कान्हा जी के लिए बना सकते हैं। I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगेगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें। एक पगड़ी हमने ये बनाई है, इसमें पीछे से कुछ ऐसा नहीं है, बस एक पट्टी से छोटी सी हमने ये पगड़ी अब बनाई है और इसमें एक फूल अटैच कर दिया है और यहाँ पर साटन रिबन लगाया है। ये देखिए पीछे से आप देख सकते हैं बिल्कुल अलग है। तो इस तरीके की पगड़ी आप कान्हा जी के लिए बना सकते हैं गाइस। नेक्स्ट है गाइस हमारे पास ये हमने ये कैप बनाई है कान्हा जी की। ये देखिए हमारे पास टू कलर की कैप है और हमने इसमें अलग टच दे दिया है, ब्लू कलर का लगा दिया। अगर आप टू फैब्रिक की बनाना चाहते हैं, आपकी dress में टू फैब्रिक का कलर है तो इस तरीके से बना सकते हैं। सेम इसी तरीके से हमने ये वाली कैप भी बनाई है, पर हमने इसमें कोई पट्टी नहीं लगाई है। फ्रिल भी हमने चोली की दी है, जो आपका चोली का फैब्रिक हो उसकी आप फ्रिल लगा दें घूम भर कर और ऊपर की साइड ये वाला दूसरा फैब्रिक यूज़ करें। तो इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। नेक्स्ट गाइज ये ये हमने बिल्कुल सिंपल वे में पगड़ी बनाई है प्रिंटेड फैब्रिक की और यहाँ पर टू फ्लावर लगा दिए जिससे कि ये काफ़ी सुंदर लग रही है। तो आप इस तरीके से भी कान्हा जी की इस तरीके से भी कान्हा जी की पगड़ी बना सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगती है। सेम इसी तरीके से हमने इसको रेडी किया है, पर ये सिल्क की है। तो हमने ये देखिए इस यहाँ से इसको ओपन रहने दिया है, जितना भी आपको कान्हा जी को पहनाना हो कंफर्टेबल से आप पहना दो। और यहाँ पर हमने सारे में लेसेस लगाई है सिंपल पट्टी यूज़ करके। तो आप इस तरीके से भी बिना खर्च के सिंपल सी पगड़ी बना सकते हैं। सेम इसी तरीके की ये पगड़ी है। तो हमने क्या किया है गाइस, इसमें लेस लगाई है और हमने इसमें लेस इस तरीके से लगाई है। ये देखिए आप देख रहे हैं, इसमें हमने डबल लेस लगाई है। लेस को अलग ढंग से लगाकर अच्छी लग रही है, तो इस तरीके से भी आप लगा सकते हैं, बना सकते हैं कान्हा जी की पगड़ी। तो गाइस इस तरीके की पगड़ियाँ आप कान्हा जी के लिए बना सकते हैं। I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और ये देखिए एक पगड़ी ये है, इसमें पीछे support नहीं है, बस सिंपल सी हमने पट्टी से ही ये बनाई है और सिंपल सी पट्टी से इस तरीके से आप पगड़ी बना सकते हैं। नेक्स्ट सेम बिल्कुल प्लेन इस तरीके की पट्टी की आप बना सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल आसान तरीके से सारी हमने पगड़ियाँ बिल्कुल आसान तरीके से बनाई हुई हैं। आप channel पर देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ गाइस channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आप मुझसे कुछ भी परचेज़ करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है shreya craft and creation, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के साथ। राधे राधे, हरे कृष्ण।